मित्रो जब भी प्रेम की बात आती है तो सबसे पहले हमारे मन में राधा कृष्ण के प्रेम की कता याद आती है परंतो अधिक्तत जन मानस के मन में ये सवाल उड़ता है कि जब भगवान कृष्ण राधारानी से बेंताहा प्रेम करते थे तो फिर उन्होंने उनसे शादी क्यों नहीं की? अगर आपके मन में भी ये सवाल उड़ता हो तो ये वीडियो आपके लिए ही है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी सवाल का जवाब बताने जा रहा हूँ कि आखिर भगवान शिरी कृष्ण ने राधारानी से विवाख क्यों नहीं किया तो वीडियो के अंतक हमारे साथ ज़रूर बने रहे नमस्कार मित्रों आपका एक बार फिर से स्वागत है हिंदू धर्म ग्रंतों में इस प्रसंग से जुड़ी कई कथाएं प्रचलित हैं जिन में से सबसे पहली कथा के अनुसार ऐसा माना जाता है कि राधा कोई और नहीं बलकि शिरी कृष्ण का ही एक रूप थी सकंद पुरान की माने तो शिरी कृष्ण को आत्मा राम भी कहा जाता है अर्थात जो अपनी आत्मा में ही रमन करते हुए आनंदित रहता है और उसे आनंद की अनुभूती के लिए किसी अन्यकी आवशक्ता नहीं होती उनकी आत्मा तो राधा ही है अता राधा और कृष्ण को कभी अलग नहीं किया जा सकता ऐसे में फिर राधा और शिरी कृष्ण के विवा होना और बिचणने का सवाली नहीं उड़ता शिरी कृष्ण ने ही खुद को दोनों रूपों में प्रिकट किया है ये भगवान का एक मनोरम रूप है पुराणों में उनके इस रूप को रहस, अध्यात्म और दर्शन से जोड़ कर देखा गया वही ब्रह्म वैवर्थ पुराण में वर्णित कथा के अनुसार श्री कृष्ण के साथ राधा गोलोक में रहती थी एक बार उनकी अनुपस्थिती में श्री कृष्ण अपनी दूसरी पत्नी विर्जा के साथ घूम रहे थे तबी राधा आ गए वे विर्जा पर नाराज होकर वहां से चली गए श्री कृष्ण के सेवक और मित्र श्रीदामा को राधा का यह विवार ठीक नहीं लगा और वे राधा को भला बुरा कहने लगी राधा ने क्रोधित होकर श्रीदामा को अगले जन्म में शंक चूड नामक राक्षस बनने का श्राप दिया इस पर श्रीदामा ने भी उनको प्रत्वी लोग पर मनुश्य रूप में जन्म लेकर सौव वर्ष तक कृष्ण विच्छो का श्राप दे दिया राधा को जब श्राप मिला था तब श्रीकृष्ण ने उनसे कहा था कि तुम्हारा मनुश्य रूप में जन्म तो होगा लेकिन तुम सदैव मेरे पास रहोगी यही कारण था कि राधा और श्रीकृष्ण का बच्पन में विच्छो हो गया था जबकि रामचरित मानस के बालकांड के अनुसार एक बार विश्णू जी ने नारज जी के साथ चल किया था उन्हें खुद का सुरूप देने के बजाए वानर का सुरूप दे दिया था इस कारण वे लक्ष्मी जी के सुएमवर में हसी का पात्र बन गए और उनके मन में लक्ष्मी जी से विवा करने की अबिलाशा अबिलाशा ही रह गई थी नारज जी को जब इस चल का पता चला तो वे क्रोधित होकर वैकुंट पहुचे और भगवान को बहुत भला बुरा कहा और उन्हें पत्नी व्योग का शिराब दे दिया नारज जी के शिराब की वजह से रामावतार में भगवान रामचंदर जी को सीता का वियोग सहना पड़ा था और कृष्णावतार में देवी राधा का इसके लाबा एक अन्य पौराने कथा कि अनुसार राधा शिरीकृष्ण से पांच वर्ष बड़ी थी राधा ने शिरीकृष्ण को पहली बार जब देखा था जब उनकी मा यशोदा ने उन्हें उखल से बान दिया था कुछ लोग कहते हैं कि वह पहली बार गोकुल अपने पिता व्रष भानुजी के साथ आई थी तब शिरीकृष्ण को पहली बार देखा था जबकि कुछ विद्वानों की माने तो कृष्ण और राधा की पहली मुलाकात संकेत तीर्थ पर हुई थी जो भी हो लेकिन जब राधा ने कृष्ण को देखा तो वह उनके प्रेम में पागल जैसी हो गई थी और कृष्ण भी उन्हें देखकर मोहित हो गए थे और फिर दोनों में प्रेम हो गया था ऐसा माना जाता है कि तब ही से राधा शिरीकृष्ण की मुरली सुनकर बावरी होकर नाचने लगती थी और वह उनसे मिलने के लिए बाहर निकल जाती थी जब गाओं में कृष्ण और राधा के प्रेम की चर्चा चल पड़ी तो राधा के समाज के लोगों ने उसका घर से बाहर निकलना पंद करवा दिया जिसके बाद एक दिन श्रीकृष्ण ने अपनी माता यशोधा से कहा कि माता मैं राधा से विवा करना चाहता हूँ यह सुनकर यशोधा मैया ने कहा कि राधा तुम्हारे लिए ठीक लड़की नहीं है पहला तो यह है कि वह तुमसे बारह साल बड़ी है और दूसरा यह है कि उसकी मंगनी रायान के साथ पहले से ही हो चुकी है और वह कंस की सेना में है जो अभी युद्ध लड़ने गया है जब आएगा तो राधा का उससे विवा हो जाएगा इसलिए उससे तुम्हारा विवा नहीं हो सकता हम तुम्हारे लिए दूसरी करन्या ढूंटेंगे लेकिन कृष्ण जिद करने लगे तब यशोधा ने नंद से कहा कृष्ण ने नंद की भी बात नहीं माली तब नंद बाबा कृष्ण को गर्ग रिशी के पास ले गए। तो क्या मैं इस अधर्म के साथ शुरुआत करूँ कि जो मुझे चाहती है और जिसे मैं प्रेम करता हूँ उसे छोड़ दूँ। यह तो नयाय नहीं है। क्या मेरे बारे में कुछ और बताईए। तब गर्ग मुनी ने कहा कि नारद ने तुम्हे पैचान लिया है और तुमने अपने सभी गुड़ों को प्रकट कर दिया है। तुम्हारे जो लक्षण इस ओर संकेत करते हैं कि तुम ही वह महापुरुश हो जिसके बारे में रिशी मुनी चर्चा करते हुए आ रहे हैं। यह सुनकर श्री कृष्ण चुपचाब उठे और गोवर्धन परवत की सबसे उची चोटी पर जाकर अकेले आकाश को देखने लगे। बस वे वहीं दिन भर रहे और सूर्यास्त के समय ग्यान को उपलब्द हो गए। वहीं से उनकी दशा और दिशा बदल गई। फिर उसके बाद श्री कृष्ण कंस के बुलावे पर व्रंदावन छोड़ कर मत्रा चले गए। और इधर राधा का विवा यशोधा के भाई प्रायान से हो गया। उससे शादी नहीं होती है तो निराशना हो बलकि उसके प्रेम को अपने मन में हमेशा के लिए याद रखें जैसा की श्री कृष्ण ने किया था। तो मित्रों मीद करता हूँ कि आपको श्री कृष्ण और राधा की ये प्रेम कथा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे जादा से जादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी अवश्य करें। फिलाल आज की वीडियो में इतना ही अब हमें इजासत दें आपका बहुत बहुत श्री करें। झाल अगर का बहुत थ्यूश उढ राधा की वीडियो करें।